9 अगस्त 1942 भारत छोड़ो आंदोलन प्वारब होगा जिसे अगस्त क्रांती की रुप में जाना जाना है और 15 अगस्त 1947 देश आजहाद होगा एक प्रकार से अगस्त महने में अनेक घटनाई आजहादी की तवारिक के साथ विशेश रुप से जुड़ी होगा बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि भारत छोड़ो ये नारा डॉक्टर यूसूप महर अली ने दिया था हमारे नई पीड़ी को जानना चाहिए कि 9 अगस्त 1942 को क्या हुआ था कि 1857 से 1942 तक जो आजहादी की लग के साथ देश्वासी जूड़ते रहे जूजते रहे जेलते रहे इतिहास के पन्ने भव्य भारत के निर्मान के लिए हमारी प्रेणा है हमारे आजहादी के भीरों ने त्याग तपश्या परिदान दिये हैं उससे बड़ी प्रेणा क्या ह कि भारत छोड़ अंदोलन भारतिय सुतंत्रता अंदोलन का एक महत्वकुन संगर्स था इसी अंदोलन में विल्टीज रात से मुक्ति के लिए पूरे देश को संकल्पित कर गिया था ये वो समय था जब अंग्रेजी सप्ता की व्रोध में भारतिय जनमानस हिंदुस्तान क अधिया हर कोने में गां हो शहर हो पड़े हो अनपढ़ हो गरीब हो अमीर हो हर कोई कंदे से कंधा मिला करके भारत छोड़े और अंदोलन का हिस्सा नहीं जना क्रोष अपनी चरम सिमा पर था मात्मा घांदी के आवाहन पर लाखो भारत वासे करो या मरो की मंत्र के सांब जीवन को संगर्स में जोंक रहे देश के लाखों नव जवानों ने अपनी पढ़ाई छोड़ देती किताबे छोड़ देती आज आधिगा विगुल बजा चल पड़े थी 9 अगस्त भारत छड़ आंदोलन भात्मा घांदी ने आवान तो किया लेकिन सारे बड़े नेता अंग्रेज सल्टनत ने जेल में हर किसी को डाल किया और वो कालखन था कि देश में सेकंड जेनरेशन की लिडर्शिप में डॉक्टर लोहिया जैप्रकार नारायन जेसे जाना पड़ा कि अगर 300 करोर्व देश वासी नव अगस्त रांती दिवस को यात इस पंद्राइबस को हर भारत वासी शंकलब करें व्यक्ति के रुपके नाग्री के रुपके में देश के लिए इतना करके रहा परिवार के रुपए यही अगस्त मास संकल्प के साथ हमें जूड़ना है और हमें संकल्प करना है गंदकी भारत छोड़ो गरीबी भारत छोड़ो प्रश्टाचा भारत छोड़ो आतंकबाल भारत छोड़ो जीजान से सफलता पाने के लिए फुशार्त करने के है झाल झाल